हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनू आप सभी का दोस्त। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं अपना प्लम्बर का experience आपके साथ शेयर करूंगा कि plumber trade से ITI करने पर हमें क्या-क्या बेनिफिट हुआ, ITI में हमने क्या-क्या सीखा, ITI के बाद हमको कहाँ पे जॉब मिली, वहाँ पे हमें कितनी सैलरी मिलती थी, प्लम्बर का काम करते समय हमारे सामने कौन-कौन सी समस्याएं आती हैं और इस लाइन में कितना Competition है। इसके अलावा एक और क्वेश्चन जो कि स्टूडेंट्स के दिमाग में रहता है कि Private sector में और गवर्नमेंट sector में प्लम्बर का स्कोप क्या है, यानी कि इसकी कितनी वैकेंसीज निकलती हैं। सबके अलावा अगर आप अपना खुद का काम शुरू करते हैं तो वहाँ पे सफल होने के कितने चांसेस हैं। तो ये सारी बातें मैं आपके साथ शेयर करूंगा क्योंकि मैं खुद जो है तीन साल तक प्लम्बर का काम कर चुका हूं। तो ये जो वीडियो है ये उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो कि ITI में अभी पढ़ रहे हैं या फिर ITI करना चाहते हैं plumber trade से। तो यहाँ पे मैं शुरुआत करता हूँ अपने ITI के एडमिशन से। जुलाई अगस्त में ITI के एडमिशन स्टार्ट हो जाते हैं। 2016 में मैंने ITI का जो है एडमिशन के लिए अप्लाई किया। वहाँ पे मैंने गलती ये कर दी कि मैंने जो है सिर्फ दसवीं बेस पे ITI का रजिस्ट्रेशन कर दिया। हालांकि मैंने बारहवीं भी कर रखी थी, जिससे हुआ ये कि ITI की जो मेरिट लिस्ट थी उसमें मेरा नाम बहुत नीचे चला गया, क्योंकि ITI के अंदर सबसे पहले उन्हीं स्टूडेंट्स को बुलाया जाता है जिनके नंबर ज़्यादा हों। दसवीं क्लास में मेरे सिर्फ 75% मार्क्स थे। अगर रजिस्ट्रेशन के टाइम पे मैं बारहवीं की मार्कशीट लगाता तो वहाँ पे बारहवीं क्लास के भी तीन या पाँच नंबर मुझे एक्स्ट्रा मिल सकते थे, जो कि मुझे नहीं मिले। तो इसी वजह से मुझे ITI के अंदर कुछ बची कुची जो ट्रेड थी उन्हीं में से जो ऑप्शन चूज करना था। मेरे सामने काफ़ी सारे ऑप्शन थे, जैसे कि कारपेंटर, प्लम्बर, ट्रैक्टर मैकेनिक। तो वहाँ पे मैंने प्लम्बर को चूज किया क्योंकि मेरे घर परिवार में और मेरे आस पड़ोस में काफ़ी सारे मेरे दोस्त थे, उन सबने मेरे को बोला था कि प्लम्बर का अच्छा स्कोप है और प्लम्बर अच्छे खासे पैसे कमाता है। तो ये सोच करके मैंने plumber trade को ज्वाइन कर लिया। अब यहाँ पे जब मैंने plumber trade को ज्वाइन किया तो यहाँ पे बारी आती है ITI में पढ़ने वाले सिलेबस की। तो हमें वहाँ पे पांच सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं, theory, practical, employability skills, workshop calculation and science जिसे हम मैथ कहते हैं, और पांचवा सब्जेक्ट होता है इंजीनियरिंग ड्राइंग, क्योंकि प्लम्बर एक इंजीनियरिंग ट्रेड है। तो इस तरह से ITI में मेरा एडमिशन हो गया और वहाँ पे मैंने जो है रेगुलर जाना स्टार्ट कर दिया। ITI में जब हम जाते थे उस समय पाँच दिन हमें ITI में जाना होता था और शनिवार इतवार की हमारी छुट्टी होती थी। तो मैं क्या करता था कि ITI के अंदर तो हमें इतना कुछ नहीं सिखाते थे, वहाँ पे सिर्फ थ्योरी ज़्यादा सिखाया जाता है, प्रैक्टिकल में भी बहुत काम काम होता है, बस आपको पार्ट्स देखने को मिल जाते हैं लेकिन आप उनके ऊपर प्रैक्टिकल काम नहीं कर सकते हैं। तो शनिवार इतवार की जो छुट्टी होती थी उसमें मैं क्या करता था कि जींद शहर के अंदर, हमारा नज़दीकी शहर जींद है, जींद में मैंने ITI किया, वहाँ पे एक दुकान थी, वहाँ पे हमारे गाँव से एक प्लम्बर जाते थे, उनके साथ मैं जो है प्लम्बर का काम सीखने लग गया। वो जहाँ पे भी जाते, किसी के भी घर में जाते, जैसे किसी के घर में डब्ल्यू सी शीट लगानी है या फिर घर पे टंकी लगानी है, घर में फिटिंग करनी है, तो इस तरह के जो काम होते थे मैं उनके साथ जाया करता था और वहाँ पे काम करता था। तो अब बात आती है कि ITI में हमें क्या सिखाया जाता है। तो ITI के अंदर आपको थ्योरी तो सारी चीज़ें सिखाई जाएंगी, लेकिन प्रैक्टिकली आपको इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं मिलेगी। प्रैक्टिकल सीखने के लिए आपको या तो किसी कंपनी में काम करना पड़ेगा या फिर आपको किसी उस्ताद के पास रह करके काम सीखना पड़ेगा। लेकिन ITI के अंदर जो थ्योरी सिखाई जाती है वो काफ़ी हेल्प करती है आपको प्रैक्टिकल काम करने में, क्योंकि वहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें बताई जाती हैं कि डब्ल्यू सी शीट के ऊपर जो फ्लश टैंक होता है वो कितनी ऊंचाई पे लगेगा, रसोई में सिंक की ऊंचाई कितनी रखी जाएगी, बाथरूम के अंदर जो टूंटियां होती हैं ठंडे और गर्म पानी की उनकी हाइट कितनी होती है। तो इस तरह की जो जानकारी होती है वो हो सकता है आपका उस्ताद जहाँ पे जिसके साथ आप काम सीख रहे हैं वो आपको ना बताए, लेकिन ITI में थ्योरेटिकली आपको ये सारी चीज़ें जो है सीखने को मिलती हैं। अब यहाँ पे जो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट होते हैं उनको जो है ITI में इतना ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिलता, लेकिन जनरल कैटेगरी के अलावा जो दूसरे स्टूडेंट्स होते हैं एस सी, एस टी, ओ बी सी जितने भी कैटेगरीज के स्टूडेंट हैं उनको जो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बेनिफिट ये मिल जाता है कि उनका बस पास, रेल पास फ्री होता है, उनको फीस नहीं देनी होती। तो इस तरह की सुविधाएं उनको मिल जाती हैं जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स को छोड़कर। तो हम जनरल कैटेगरी में थे तो हमें जो इस तरह की सुविधाएं नहीं मिली। तो इस तरह से पाँच दिन ITI में और बाकी के दो दिन बाहर काम करके मेरा जो है पूरा साल ITI में निकल गया। उसके बाद जब ITI के एग्जाम आते हैं तो प्लम्बर का जो थ्योरी का एग्जाम होता है वो काफ़ी ईजी होता है, इतना मुश्किल नहीं होता। और रही प्रैक्टिकल की बात, तो प्रैक्टिकल कुछ इस प्रकार से होती है कि जैसे कि क्लास में चौबीस बच्चे हैं तो छः छः स्टूडेंट्स की जो है चार यूनिट बना दी जाएंगी और हर छः स्टूडेंट्स को एक प्रोजेक्ट दिया जाएगा। जैसे किसी को जो है डब्ल्यूसी शीट लगाने को दी जाएगी और वो डब्ल्यूसी शीट आपको सीमेंट में नहीं लगानी होती, बल्कि ईंटें रख करके उस पर रेत भर के सिर्फ उसको रख के जचाना होता है सही लेवल पे, उसके ऊपर डब्ल्यूसी शीट लगा दी जाती है और इस तरह से आपका प्रैक्टिकल हो जाता है, जो कि बहुत आसान होता है। या फिर कुछ स्टूडेंट्स को जो है पाइप के जॉइंट्स करने के लिए दिए जाते हैं, जैसे कि एक पाइप का टुकड़ा आपको दिया जाएगा, उसको काट करके उसके बीच में टी जॉइंट आपको इस तरह से बनाना होता है। इस तरह की भी जो है प्रैक्टिकल हमें वहां पे देखने को मिलती है। ITI पूरी होने के दो से तीन महीने के बाद आपके जो है सर्टिफिकेट और मार्कशीट दोनों आ जाते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक बात क्लियर कर देता हूँ कि ITI के अंदर plumber trade के लिए कोई भी कंपनी नहीं आती है। अगर कहीं पर वैकेंसी आती भी है तो वहां पे कम से कम एक या दो साल का experience मांगा जाता है। तो ऐसे में जो फ्रेशर्स प्लम्बर होते हैं उनके पास कोई ऑप्शन नहीं होता है, तो वो ऐसे ही ओपन खुले में काम सीखना शुरू कर देते हैं किसी उस्ताद के पास, किसी दुकान पे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ITI में जाते समय मैं हफ्ते में दो दिन अपने उस्ताद के पास काम सीखता था, तो ITI कंप्लीट होने के बाद भी मैं उनके पास काम करने लगा रेगुलर। ITI कंप्लीट करने के बाद छः महीने तक जो है मैंने उनके साथ काम किया और पूरी तरीके से प्लम्बर का काम सीखा। उसके बाद मैं अपना खुद का काम कर सकता था, तो मैं जो है अपना खुद का काम करने लगा। उन्हीं के साथ काम करता था तो वो मुझे अलग से काम दिला देते थे, तो वो काम मैं अकेले भी कर लेता था। यहाँ पे जो अर्निंग थी वो भी हमारी ठीक ठाक हो जाती थी। रोज़ के हमारे जो है सात सौ, छः सौ, आठ सौ रुपये, इतने रुपये हम यहाँ पे बना लेते थे। लेकिन इस काम में भी एक प्रॉब्लम थी कि ये जो काम है ये आपको रेगुलर नहीं मिलता है। आज आपने काम किया, हो सकता है दो दिनों तक आपके पास कोई काम ना हो, या फिर कभी-कभी ऐसी परिस्थिति आती है कि आपके पास एक समय में बहुत सारा काम हो, तो ऐसे में कस्टमर को जल्दी होती है तो वो किसी और प्लम्बर से ये काम करवा लेते हैं। तो इस तरह से भी हमारे हाथ से काम निकल जाता है। अब बात करते हैं कि किस तरह का हमें यहाँ पे काम करना पड़ता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमें हर तरह का काम करना होता है, काफ़ी मुश्किल काम भी आ जाते हैं कभी-कभी। अगर किसी के घर में सीवर का कनेक्शन करना है, जैसे कि शहर में हम काम करते हैं तो आपने देखा होगा जो सीमेंट का रोड होता है उसको उखाड़ने में कितनी मेहनत लगती है। तो हथौड़े से पीट पीट के उसको उखाड़ना, पाइप के जितना उसको फोड़ना, घरों से जोड़ना, तो जो है मेहनत काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे लगती है। अगर आप जो है फिजिकली इतने फिट नहीं हैं तो शायद आप ये काम ठीक से ना कर पाएँ। तो ये भी एक रीज़न था जिसकी वजह से जो है मुझे प्लम्बर का काम पसंद नहीं था, क्योंकि इसमें फिजिकल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा हार्ड काम कभी-कभी आपको करना पड़ता है। कभी-कभी जब आप छीनी चलाते हो तो आपके हाथों पे हथौड़ा लग जाता है। अब बात कर लेते हैं कि Private या Government sector में प्लम्बर की कितनी वैकेंसीज निकलती हैं। तो देखो, मैंने जो ITI किया था 2016 में plumber trade से और अभी 2023 आ चुका है जो कि खत्म होने वाला है। आज तक मैंने प्लम्बर की जो गवर्नमेंट वैकेंसीज निकलती, गवर्नमेंट जॉब की जो वैकेंसीज हैं, आज तक मैंने मैक्सिमम टू मैक्सिमम एक हज़ार वैकेंसी देखी होंगी। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि 2016 से लेके आज तक, यानी कि सात साल में सिर्फ एक हज़ार वैकेंसी जो है गवर्नमेंट जॉब निकली है, जो कि plumber trade की है, जो कि बहुत ही कम है। तो गवर्नमेंट sector में जो है इसका इतना अच्छा स्कोप नहीं है, वहाँ पे Competition बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पे एक और प्रॉब्लम देखने को ये मिलती है कि गवर्नमेंट sector में जो वैकेंसीज निकलती है प्लम्बर की, वहाँ पे भी experience की डिमांड की जाती है। कम से कम दो साल, तीन साल, पाँच पाँच साल का जो है मैंने experience देखा है। दिल्ली में जो वैकेंसीज निकलती है प्लम्बर की गवर्नमेंट जॉब की, वहाँ पे भी पाँच पाँच साल का experience मांगा जाता है। अब एक बंदा कोई ITI करके अपना खुद का काम करने लग गया कहीं पे और उसने पाँच साल का experience गेन कर भी लिया, तो पाँच साल के बाद जो किताबी नॉलेज होती है, English, Hindi, math, reasoning, current affair, तो इस तरह के क्वेश्चन उससे एग्जाम में पूछे जाते हैं जो कि वो सोल्व नहीं कर पाता है स्किल होते हुए भी। तो इस वजह से भी इस लाइन के अंदर जो स्टूडेंट हैं नहीं जा पाते हैं। इसके अलावा जो Private sector है वहां पे वैकेंसीज निकलती हैं, लेकिन वहां पे भी जो है पहले experience की डिमांड की जाती है। और अगर कोई स्टूडेंट ये चाहता है कि मैं plumber trade से जो है ITI करके विदेश में जाकर के जॉब करूंगा, तो यहाँ पे मैं एक बात क्लियर कर दूं कि जो टेक्नोलॉजी यहाँ पे हमारे देश में यूज होती है, दूसरे देशों में जो टेक्नोलॉजी होती है, जो स्टैंडर्ड्स होते हैं, प्लम्बर का जो जिस तरह का काम होता है वो यहाँ से बिल्कुल अलग होता है। यहाँ पे जो व्यक्ति काम सीख के जाता है डायरेक्टली वहाँ पे कभी भी काम नहीं कर सकता। यहाँ से जाने के बाद वहाँ पे उसको किसी हेल्पर के साथ रह के काम सीखना पड़ेगा, तब जाके वो अपना काम कर सकता है। तो सीधे-सीधे अगर हम बात करें तो प्लम्बर लाइन के अंदर अवसर कम है और इसमें Competition बहुत ज़्यादा है। और रही मेरी बात, तो मैंने जो है प्लम्बर का प्रोफेशन इसीलिए छोड़ दिया क्योंकि इस लाइन में कभी-कभी बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट काम करना पड़ जाता है। जैसे कि अंडरग्राउंड जब हम फिटिंग करते हैं तो जब हम कटर चलाते हैं तो रेड कलर का ईंटों का जो बुरादा होता है वो हमारे अंदर सांस के थ्रू जाता है। भले ही आप मास्क लगा लो या फिर कितना भी अच्छा कटर यूज कर लो, हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में जाता है और हमारे फेफड़ों को खराब करता है। दोस्तों ये था मेरा ऑनेस्ट review plumber trade को लेकर के। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए फायदेमंद रहेगा, इससे आप जो है सही डिसीजन ले पाएंगे। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। अगर आपका कोई और सवाल है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हो। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।